नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost की खास पेशकश स्पोर्ट्स पोस्ट में। आप सभी के साथ जुड़े हैं बहुत बड़ी खबर के साथ, जहां भारत की टीम के चुनाव के लिए अहमदाबाद में मैराथन मीटिंग चल रही है, हाई प्रोफाइल मीटिंग चल रही है। वहीं पर दूसरी तरफ साउथ अफ्रीका ने अपनी टीम का अनाउंसमेंट कर दिया और बहुत ही इंटरेस्टिंग टीम यहां पर साउथ अफ्रीका ने अनाउंस किया है, जो आपको हम बताने जा रहे हैं। आप भी सुनेंगे उन 11 और 15 खिलाड़ियों के बारे में तो आप भी कहेंगे कि क्या टीम यहां पर साउथ अफ्रीका ने चुनी। तो सबसे पहले आपको उन 15 खिलाड़ियों और 2 रिजर्व खिलाड़ियों के बारे में बताते हैं जो साउथ अफ्रीका ने अनाउंस किया है। तो यहां पर एडन मार्करम कप्तान होंगे, ओटनियल बार्टमैन है, Gerald Coetzee, Quinton de Kock, Bjorn Fortuin, Reeza Hendricks, Marco Jansen, Heinrich Klaasen, Keshav Maharaj, David Miller, Anrich Nortje, Kagiso Rabada, Ryan और तबरीज शम्सी और ट्रिस्टन स्टब्स। आप ये इन खिलाड़ियों पर नजर डालिए, एक ऐसे खिलाड़ियों की टीमें दिख रही है जो बहुत ही खतरनाक साबित हो सकती है। क्यों खतरनाक साबित हो सकती है वो आपको बताएंगे, पर उससे पहले आपको दो इनके रिजर्व्स बता सकते हैं। वो दो रिजर्व्स हैं इनके, नेंड्रे बर्गर एंड लुंगी नगिडी, यानी कि ये इनके रिजर्व्स हैं और दोनों ही यहां पर गेंदबाज ये लेकर जा रहे हैं। और अगर बात की जाए टीम को देखें तो यहां पर एडन मार्करम आप देख सकते हैं, ये बेहतरीन खिलाड़ी है, कप्तानी भी इनकी बेहतरीन रही है। और क्विंटन डिकॉक आपको दिखेंगे, रीजा हेनरिक्स बेहतरीन खिलाड़ी है। उसके बाद मार्को जेंसन को आपने लगातार साउथ अफ्रीका के लिए खेलते हुए देखा होगा और यहाँ पर हैदराबाद की तरफ से वो खेलते हैं और टी ट्वेंटी में एक बेहतरीन ऑलराउंडर है ये, क्योंकि लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के साथ साथ ये बैटिंग भी बेहतरीन कर पाते हैं। और, अ, हेनरिक क्लासेन के बारे में आपको पता ही है, he is one of the best T twenty batsman, uh, right now in the world cricket, क्योंकि उनसे बेहतर अभी बल्लेबाज कोई है ही नहीं। और केशव महाराज आपको पता ही है कि बेहतरीन स्पिनर हैं, David Miller, killer the Miller, Anrich Nortje कहते हैं कि ये, अ, टी ट्वेंटी के बहुत ही, अ, लाजवाब गेंदबाज हैं, जो इनका आईपीएल फॉर्म इतना अच्छा नहीं जा रहा, पर ये गेंदबाजी, क्योंकि फर्क होता है कि आप आईपीएल में कैसे हो, हमारे खिलाड़ी क्या होता है वो आईपीएल में बहुत अच्छा करते हैं, पर इंटरनेशनल क्रिकेट में वो वहां पर जाके नैया डुबो देते हैं। पर बाकी खिलाड़ी क्या होते हैं यहाँ पर भले ही जैसे मर्जी परफॉर्म करें, पर जब अपने देश के लिए खेलते हैं तो वो नंबर वन निखर कर सामने आते हैं। तो ये खिलाड़ी थे। उसके बाद यहाँ पर तबरीज शम्सी और ट्रिस्टन स्टब्स, आप देख सकते हैं ट्रिस्टन स्टब्स ने दिल्ली की तरफ से यहाँ पर, अ, बल्लेबाजी की है और यहाँ पर शमा लुटा है। तो यानी कि साउथ अफ्रीका ने अपनी टीम का अनाउंसमेंट कर दिया। ये बहुत ही क्लियर, अ, सोच के साथ जा रहे हैं। और हमारी टीम की बात की जाए तो अभी भी मीटिंग चल रही है, पता नहीं कौन सी खिचड़ी पक रही है, क्या हो रहा किसी को नहीं पता, सब उल जलूल की बातें कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि इसके लेकर पेच फंसा हुआ है, कोई कह रहा है इसको लेकर पेच फंसा हुआ है।
किसी को भी कोई क्लैरिटी नहीं है, सब सोर्स के नाम पर लेकर यहाँ पर खबर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, पर जब तक पूरी टीम ऑफिशियल रूप से नहीं आएगी तब तक ऐसे ये जो र्यूमर्स का बाजार है वो गर्म रहेगा। आपको हमारी टीम जैसी ही आएगी, कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है, कोई ऑफिशियल खबर आती है तो आपको देने की कोशिश करेंगे। और ये हमने आपको साउथ अफ्रीका की टीम बताई। आपको क्या लगता है ये टीम आपको मजबूत दिख रही है और क्या ये T20 World Cup जीतने वाली टीम लग रही है? जैसा भी लगता है जरूर बताइए।